इसमें हम वीडियो नमर 9 में पढ़ेंगे derivative of implicit functions अभी तक हमने composite functions पढ़ा था अब हम implicit functions पढ़ेंगे मैं बता दो कि implicit functions होते कैसे हैं देखिए इस exercise में आपका exercise होगा यह 5.3 होगा ठीक है इस exercise में आपको questions कुछ ऐसे मिलेगा पहला questions है you find dy upon me dx in the following problems तो problem number first आपको मिल जाएगा कुछ ऐसे कि question number one और यहां पे शिर्फ दिया रहेगा 2x plus 3y equal to sin x तो हम इसको क्यों कहेंगे कि यह implicit functions है देखिए पहले हमारे पास जो भी होता था या तो हम उसको y बराबर मान लेते थे जो भी functions होता था या फिर ऐसा होता था कि हमारे पास दिया होता था f of x और इधर अपने पास कुछ something दिया रहता था x square plus 2 जिसको हम y बराबर मानते थे और x square plus 2 अब इसमें क्या है ऐसा कुछ नहीं दिया है तो इसमें क्या करिया है कि दोनों functions एक ही साथ कर दिया है जैसे कि f of x y दोनों mix कर दिया है और यह ऐसे कर दिया x square plus y square plus 2 यह मतलब functions ज okay I hope अगर यह भी नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं घबराने वाली बात नहीं जब हम करने लगें questions तो इस सबसमझ में आने लगेगा ठीक है तो घबराना नहीं है तो देखिए अब इसको अगर हमें derivative करना है तो इसका rules तो पहले का जितना भी हम सीखें वहीं लगेग एक्स करिस्पेक्ट में differentiate करते हैं कि चुकि हमें क्या चाहिए डियो एकॉन में डी एक्स तो यहां पर लिखेंगे हम differentiating both side of the equations with respect to x हाना तो लेकिन अप इतना जो है sort में लिख लिजिए normally कि differentiate both side with respect to x ऐसे हमने लिख लिख लिया और यहां पर y को हम क्या माल लेंगे differentiable functions मान के चलेंगे हम कि y क्या है x का differentiable functions है तो देखिए यहां पर क्या करेंगे इसमें derivative दोनों side लगाएंगे तो derivative of एक बार मैं पूरा समझा दे रहा हूं उसके बाद से हम क्या करेंगे कि अलग-अलग derivative हम लिख लेंगे पहली बार मैं ऐसे करता हूं कि दोनों तरफ हमने differentiation किया तो derivative का क्या लिख दिया हमने 2x plus 3y और with respect to x और इधर भी हमने derivative of लिख दिया sin x with respect to x अब आपको बताया था ना इस्टाटी में कि plus या minus अगर दो functions separate होते हो तो उनको अलग-अलग derivative किया जा सकता है तो यह line जो है अगले step में हम नहीं लिखेंगे बस आपको समझाने के लिए step यह बता दिया है अगली बार हम direct करेंगे जैसे मतलब इसके बार वाला step ल हो चुका है तो इसको कर देते हैं हो जाएगा यह Cos x चीख को को एक futur synth है तो बाहर जाएगा तो क्या वार यह रागए, dx कितना होता है यहाँ पर 3 बाहर रहा जाएगा और यह दी बाह'll में dx यही तो निकालना है हमें और यह हैं और यहांपरहोग्य को बाइक जब हमें, द दूसरे शेट ले जाएंगे तभी ने इसका वैलू आएगा तो यहाँ पे हम इसको ऐसे लिख सकते हैं थ्री अब यह बीच में equal to है तो यहाँ पे imply या फिर और लिखना जरूरी है यह हिंदी में कहें तो हमें इसको या लिखना जरूरी है imply लगाना जरूरी है clear है तो यह अपना जो है first का answer यह हो गया second का answer देखे second questions का गार है 2x plus 3y second number questions दिया है यहाँ पे second number questions है 2x plus 3y ब्राबर sin y यह हमें questions दिया हुए है इसको भी ऐसे ही बार-बार मैं यह नहीं लिखूँगा differentiate with respect to x तो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा अब मैं direct इसका कर रहा हूँ यह भी step नहीं लिखूँगा direct यह step तो यहाँ पे 2 बाहर हो गया a derivative of x with respect to x यहाँ पे 3 बाहर हो गया यह तो फिर से same questions हो गया problem number नहीं नहीं यहाँ पे x था इस questions में क्या था x था यहाँ पे y आ गया ठीक है same questions नहीं है अलग है तो यह 3 आ गया बाहर constant है तो और do upon में dx equal to अब यहाँ पे देखिए derivative of sign और मैंने बताया था कि जितना यहाँ angle होगा उसी के respect में करते हैं तो यहाँ पे y के respect में करेंगे और फिर y का derivative में dx1 तो उसको नहीं लिखेंगे plus इसका 3 dy upon में dx और equal to sin y का derivative कितना हो जाएगा cos y और into dy upon में dx हमें dy upon में dx निकालना है तो उसको एक side करना होगा भाकी term को एक side करना होगा तो क्या करते हैं कि इसको को इस side लाते हैं तू को उस side लाते हैं या फिर ऐसे करते हैं तू को यहीं पर रहने देते हैं इसको उस side ले जाते हैं तो कितना हो जाएगा cos y into dy upon में dx minus 3 dy upon में dx अब इन दोनों में common है dy upon में dx तो separate कर लेंगे यहां पर लिखेंगे 2 cos y minus 3 हमने क्या common ले लिया dy upon में dx common ले लिया जब हम इसमें common ले लिये तब इसी का value निकालना है तो यह बाकी into में है तो इधर जाएगा तो divide में तो हम कहा सकते हैं कि dy upon में dx equal to to a division में यह चलाएगा cos y minus 3 और यही अपना क्या हो जाएगा answer हो जाएगा ठीक है और यहां पर imply का sign जो है वो मत भूलिएगा यह आपको लगाना जरूरी है और यहां पर वो line भी लिखना जरूरी है differentiate both sides with respect to x क्लियर है question number 3 देखते हैं आप question number 3 है यहां पर a x plus b y square a x plus b y square equal to cos y इसका differentiation करना है इसका भी देखें यहां पर लिखेंगे differentiate both sides with respect to x तो यहां पर एक constant है तो यह बाहर आ गया और x का derivative यहां पर करेंगे plus यहां पर b constant है बाहर आ जाएगा derivative इसका होगा y square का अब वह y है तो y के respect में होगा न क्यों y to the power n हो गया है तो y के respect में होगा और फिर dy upon में dx देखिए formula क्या था x to the power n तो x के respect में तो y to the power n तो y के respect में करना होगा हमें ठीक है equal to derivative of cos y अब यहां पर angle y है तो y के respect में और यहां पर हमें x के respect में करना है तो इसका भी हो जाएगा y का भी x के respect में अब हमें यहां पर एक line यह लिखने के बाद यह हो गया a हो जाएगा plus में b इसका कितना हो जाएगा 2y पावर पहले आया y का power 2-1 तो 2y हो जाएगा dy upon me dx equal to cos का कितना होता है minus sin y dy upon me dx अब हमें dy upon में dx निकालना है तो इसको एक side करना होगा ठीक है तो हम क्यें है इसको यह तो इसको सबस्त पर श्राइड है यहां फिर उसके लेकर जाएंगे ठीक है तो हम क्यें करते हैं कि एक वो जो है उससेड लेकर आते हैं तो देखेंगे यहाँआपक होगा समझेंगे कर रहा हूं हम क्ये कर रहे हैं कि यह समझेंगे ब Un о2 و O और dy upon में dx यह equal के इसी side रह गया और यह equal के उस side था minus में था इदर आएगा तो plus में हो जाएगा तो plus में हो गया sin y dy upon में dx, बात समझ गये अभी यहाँ पे बराबर है, अब इधर देख रहे हैं कि क्या है यह plus में है, plus में है तो कि उदए जाएगा तो माइनस में तो क्या हो जाएगा यहां-पाहि dx तो क्या बज़ेगा 2 by अब plus का sin y equal to minus a हमें निकालना है dy upon में dx का विमान यह हो जाएगा minus a और यह चुक्कि multiply में है तो total कहां चलेगा divide में तो 2 by plus का sin y और यही में भी answer होगा ठीक है ठीक है तो next जो है अगले वीडियो में करेंगे वीडियो नंबर